और इस वत की बड़ी खबर ज्यान दापी में पूजा आर्चना से रोके जाने पर स्वामी अभी मुक्तेश्वर अन्द सरस्वती अंजल स्त्याक कर बैट गए हैं बताया जा रहा है कि उन्होंने पूजा आर्चना करने की इजाज़त मांगी थी लेकिन पुलिस की तरफ से उनको इजाज़त नहीं दी गई जिसके बाद उन्होंने अनजल त्याक दिया है आपको बता दे आदी विश्वेश्वर के शिवलिंग की पूझा आर्चना करने की मांग स्वामी अभी मुक्तेश्वरानंद सरस्वती की तरफ से की जा रही थी और इसको लेकर पुलिस ने उन्हें अनुमती नहीं दी आपको बता दे कि 4 जून को बहाँ पूजा आर्चना करने का एलान स्वामी अभी मुक्तेश्वरानंद सरस्वती की तरफ से किया गया था और ये वही जगह है जो कोट की तरफ से सील की गई है इस जगा पर ही पूज आर्चना की मांग स्वामी अभी मुक्तेश्वारनंद सरस्वती कर रहे थे आपको बता दें स्वामी अभी मुक्तेश्वारनंद सरस्वती दरसल श्री विद्यामत के गेट पर ही अंशन पर बैट गए हैं आप जौनधापी में पूझा अर्चना करेंगे। आदी विश्वेश्वर के शिवलिंग की पूझा अर्चना करेंगे। और इसको लेकर पुलिस की तरब से पहले ही उनको इन्टाओ कर दिया गया था, बाप जु जिसके स्वामी अभी मुकितेश्वरा अनंद नहीं माने औ और उनकी तरब से कहा गया कि वो पूजा अर्चना करेंगे जिसके बाद पुलिस की तरब से कदम उठा गया है जहां पर वो अंशन पर बैटे हैं उस पूरे एरिये को भी पुलिस का जो सुरक्षा पैरा है वो लगा दिया गया है इसके अलाब बारिकेडिंग लगा दिया ग जगा को सुरक्षित रखा जाए और वहाँ पर सियात्यफ के जवान बाकाईदा सुरक्षा में तैनाथ किये गए हैं पूरे एरिये को पूरे जगा को सील कर दिया गया है लेकिन स्वामी अभी मुक्तेश्वर अनंद लगातार अड़े हुए हैं उनकी तरब से आज के जगातार वहाँ पर पूजा अर्चना के लिए अड़े हुए हैं और उनकी तरब से एलान भी किया गया कि जब तक वो आदी विश्वेश्वर के शिवलिंग की पूजा अर्चना नहीं करेंगे तब तक वो अन जल नहीं लेंगे इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि ज्यानदापी में मिला शिवलिंग हमारे आदी विश्वेश्वर का पुराना जो तिरलिंग है देटा की पूजा इसलिए की जाती है क्योंकि उसमें प्रान होते हैं भगवान को भूका प्यासा नहीं रखा जाता उनका स्नाम श्रिंगार पूजा भोग राग नियमित होना पूलिस की तरफ से कही गई है इसके अलावा आपको बता दें पूलिस की तरफ से भी उनको ये साफ कह दिया गया कि अनुमती आपको नहीं मिलेगी तो जोतिश और द्वारका शादापीर के शंक्राचार है जगत गुरु स्वामी स्वरूपानन सरस्वती के शिष्षे हैं स्वामी अभी मुक्तेश्वरानन सरस्वती जिनकी तरफ से वारानसी के ग्यानवापी मस्जिद में शनीबार को पूजा अर्चना का एलान किया गया था और आपको बता दें कि ये दावा उनकी तरफ से किया गया कि ग्यानवापी में भग्मान आदी विश्वेश्वर प् यहां पर पुजा अचना की अनुमती नहीं दी जा सकती। उसके बाब जूद भी अगर वो ग्यान वापी जाएंगे तो उनके खलाफ कठोर थारवाई होगी। इसके लाबा पुलिस की तरफ से यह जान कर दी गई कि छे थानु की जो पुलिस है वो उनके श्री विद्या मठ के इर्दगित तगड़ी घेरा बंदी किये हुए हैं मठ की और आने जाने वाले रास्ते पर बाकाइदा दारिकेडिंग कर दी गई है। रोज भोग लगना, रोज उनको पानी का भोग लगना, बोबजन का भोग लगना जरूरी होता है, रोज उनका असनान जरूरी होता है, जैसे हमारे आपके लिए होता है, तो वो प्रति दिन उनको कम से कम मिनिमम एक बार तो हो जाए, अभी तो हम इसकी चिंता कर रहा है। अनुमाति नहीं दिया उन्होंने लेकिन फिर हमने एक उनर विचार याचिका दी है उनर विचार के बारे में अभी हमको कुछ नहीं आउगत कराया गया इसका मतला विचार कर रहा है हो फोर्स तो सुरक्षा बेवस्था के लिए लगाई होगी पेवस्था उनका अधिकार है सारे बिल्कुल शुटम्हण को और अभी तक हमको कहा है हम रोख देंगे अभी तो हमने पंणर विचार के लिए उनकी दिया है उदिकारी विशार कर ला है हमको लगत नहीं कर आ य cat all the industry दिया वैज पंणर विचार बाद जब चाब ही जाने लागी कर देते हैं। उपने विचार में कि भगवान को भोग पानका का पूजा पाने का उनका स्वajim का अधिकार है उस अधिकार को क्यों सस्पेंट किया जा रहा है आप हमको रोकना चाहते हैं हम रुकने को तयार हैं लेकिन आप हमको सूचना कर दीजिए कि दूसरे पंडित के माध्यम से, सरकार किसी को नइ उक्तर कर दे, उसके माध्यम से पूजा तो हो जाए, हमको सूचना भर दे दीजिए परामानिक की बगवान की पूजा आज की हो गई, तो हम नहीं जाएंगे, हमको, ऐसी कोई जिदन направे हैं, हम स्वेन जाएं, हम पूजा की सामगरी रखके हम प्रणाम कर लेंगे, तब हम मान लेंगे कि उनके तक पहुचा दिया है। जैसे जब हम नहीं रहते हैं गर में तो बाहर जो पोस्ट बोक्स होती है, उसमें चिठी डालने से मान लिया जाता है कि उनको चिठी मिल गई। तो हम ताले के बाहर तक रख देंगे, पूजा की सामगरी प्रणाम करके आ जाएंगे, हमको क्या दिक्त है। अब यह रोक दिया गया तो कोशिश करेंगे, और क्या करेंगे।